नमस्कार नागपुर हलचल में आपका स्वागत है तो अब नजरे डालते हैं नागपुर के विबित हलचल पर केंदरी मंत्री नितिनगडकरी के प्रयासों से वितिविभा के expenditure finance कमिटी ने नागपुर की प्रजेक्ट को मंझूरी दे दी है इस मंझूरी के पश्यात नागपुर की पहचान जुड़ी हुई है उस नागपुर की प्रदूशन दूर करने और नागपुर में साफ पानी प् पुनर जीवन परियोजना को मंजूरी दी थी। यहाँ परियोजना नाकपुर शहर के लिए एक बहुत ही महत्व कांग्शी परियोजना है और इस परियोजना के पूरा होने से शहर की सुन्दरता में चारचान लगेंगे। इस प्रजेक्ट को कैबिनेट की मन्जूरी मिलने से अब 2170 करोड रुपे की परियोजना पर वास्तविक रूप से काम शुरू होगा इस कारे के लिए 8 वर्ष की अबधी निर्धारत की गई है जिसके तहट 92 MLD की शमता वाली 3 STP पर योजनाए 500 किलोमीटर सीवरेज नेटवर्क, पंपिंग स्टेशन सामुदाइक शौचाले आदी का निर्मान किया जाएगा शेहर के केंदर से होकर बहने वाली नदी और द्योगिक शेत्रों के सीवेज और राजसाइनिक पानी से प्रतूशत हुई है इस नदी से निकलने वाले पानी पर प्रोसेसिंग गरों से स्वच्छ किया जाएगा महात्मा गान्दी अंदर राश्ची विश्व विद्याले में पंडिट मदन मोहन मालवियर राश्ची शिक्षक एवं शिक्षन मिशन के तत्वावधान में शिक्षा विद्यापी द्वारा साइबर सुरक्षा जागरुता कारिकम के अंदरगत आयोजित राश्ची साइब साइबर सुरक्षा को लेकर जाग रुकता लाने और प्रोध्योगेगी को डीकोड करने की जरूरत है साइबर सुरक्षा के समूचे तंत्र और इसकी क्रिया विधी को जानना समय की आवशकता है मंगलवार कौयजित कारशाला में बैंक कौक के साइबर सुरक्षा विशेशग्य राहुल कुमार सोशल साइबर सुरक्षा विशेशग्य और पने शुकला दिल्ली ने भी संबोधित किया प्रतिकुलपती प्रोफेसर शुकले ने कहा कि इंटरनेट की व्यापती काफी बढ़ गई है इसका नियंत्रन अपने हातों में नहीं रहा है इसका प्रयोग एक बाधिता बन गई है उन्होंने कहा कि साइबर सुरक्षा की जानकारी के लिए निरंतर चर्चाएं और कारेशा सालाओं से लोगों को परिचित कराने की बहुत आविशक्ता है इससे हम रौध्योगी की खत्रों से बचने के तौर तरीकों से परिचित हो जाएंगे विशेशग्य अर्पने शुकला ने कहा कि साइबर सुरक्षा अब राश्ट्रिय सुरक्षा का मसला बन गया है बिना चिंतन, मनन और लक्ष के व्यंग लेखन व्यंग के लिए उच्चत नहीं है यह बात व्यंगधारा द्वारा आईजित व्यंग विमर्ष गोश्टी में व्यंग का राजेंद्र सहगल ने कही उन्होंने कहा कि व्यंग में शिल्प और विधान का बहुत महत्व है यह व्यंग की लोकप्रियता साधन, साध्य और लक्ष नहीं है व्यंगधारा समू की सतरवी व्यंग विमर्ष कोश्टी में व्यंग की लोकप्रियता के खत्रे विशय परातिती वक्ता, शशांग भारती विशिष्ट वक्ता, व्यंगकार कुंदन सिंग परिहार और व्यंगक अभीजी दुबे अनूप शुकलाईवें कारक्रम के संयोजक डॉक्टर रमेश तिवारी ने भी अपने विचार व्यक्त किये। जरीपट का में बाजार रोड जिंजर मॉल से सिंदू सोसाइटी तक का रोड जिसकी हालत बहुत ही खराब थी। इस अफसर पर जरीपट का कॉंगर्स कमिटी के अध्यश प्रशान जग्यासी, चंद्रकान भाग्चंदानी, सुरेश असरानी, गौरव अंबादे, लाला जैस्वाल, कामडी साहब, ठाकुर जेठवानी, दौलत कुंगवानी, सुरेश पाटल, सतीश पाली, हनी खटर, रतनाकर, जैपुरकर, मनोहर चावला, मुकेश सावलानी, मुकेश खुशालानी, धवल विधानी, विनोध वास्वानी, डौक्टर जग्यासी, अजेब होजवानी, मशोक आहुजा, दयानन ठाकुर, हरीश चौधरी, जितेंदर नवीन वास्वानी, ओमतल रेजा, राजेश मलेक, राकेश गुरवानी, रमेश सहानी, शशी उके, संजे गजवानी, सोनु छावरा, सुनील उदासी, विनोध वास्वानी, लक्षमन थावानी, राजेश मोटवानी, कमल खुशालानी, हरीश लालवानी, संजे कुक रेज रमेश लालवानी सुनू बाल जंदानी वा कई नागरे को पस्त थे। बनाने और धर्ती को हरी बनाने के संगल्ब के साथ यह कारिक्रम संपन हुआ। महा मेट्रो के सिताबर्डी इंटरचेइन स्टेशन पर शही दिवस मनाया गया। जिस पर रिजर्व पुलिस बल SRPF के एक बैंड पठक ने स्टेशन पर देश भक्ती के गीत बचाए। जिसने यात्रियों को बहुत प्रेडित किया। यहां एवजिन शहीद पुलिस जवानों को शद्धानजली देने के लिए किया गया था। बैंड स्टैन पर बज रहे इस देश भक्ती के गीतों को सुनने के लिए बड़ी संख्या में मिट्रो यात्री रुख गए। खाने का अफसर प्रदान करने के लिए महा मेट्रो ने सीताबडी इंटरचेंड स्टेशन पर बैंड स्टैन का निर्वान किया। इस साल केंद्री रिजर्व पुलिस बल सी आर्पी एफ बैंड सुरसंगम म्यूजिक ग्रूप और सजल म्यूजिक ग्रूप ने गनतंतर दिवस, सुवतंतरता दिवस और गांधी जैंती पर प्रस्तुती दी थी। इस मौके पर उनोंने देशभक्ती के गीत प्रस्तुत किये। संकेत बावनकुले, रविंद्र पड्नवेस, मिलिन्ध भाकरे, दीब बरत, राणी धवले, पार्शत दिव्याग घुरुडे और अंकित अगरवाल, बिग एफेम इन लोगों का भी समावेश था। उम्रसीमा को पार करते हुए भेदभाव को भूल कर बच्चों से लेकर बुजर्गों तक सभी ने इस रंगारंग कार्प्रम का आनन दिया। 12 घंटों में 12,547 दियों की पेंटिंग का रिकॉर्ड पूरा करने के बाद महराश बुक आफ रिकॉर्ड के प्रतिनधी सुनील वागमारे ने मेट्रिक्स वारियर्स और्गनाईजेशन की टीम को प्रमान पत्र सौपा। मेट्रिक्स वारियर्स ने पैसला किया कि इस पहल से मिलने वाले फंड का अस्तिमाल दबाली के मौके पर विकलांगों और जरुत मंदों की मदद के लिए किया जाएगा। कारक्रम की रूप रेखा निरिक्षन अधिकारी अतुल वासनिक द्वारा की गई। कैसे ब्रष्टाचार को खुद से दूर रखा जा सकता है। की शरुवात खुद से की जा सकती है। सभी शाखा प्रभंदकों को दिनो दिन जीवन में कैसे सतर्क रहना है। और ड्रहा को को रिंट देते हुए किन बातों का ध्यान रखना है। की विस्तृत जानकारी दी। इस कारक्रम में बैंक ऑफ महराश्र नाकपुर अंचल के सभी सदस्य उपस्तित थे। सुप्रसिद मोटिवेशनल स्पीकर वाधन्दास तलरेजा के स्पीच कारक्रम कायोजन सिंधूरी यूथ विंग व सिंधूरी सहेली मंच नाकपुर की ओर से फेस्बुक के सुहिना सुन्धी पेच पर लाइफ किया गया। सिंधूरी यूथ विंग के संयोजग तुलसी सेतिया के संयोजन में आईजित इसकारक्रम में वाधन्दास तलरेजा लाइफ मानेजमेंट व सेल्फ डेवलाप्मेंट सिरीज के तहत बदला यूग बदले सोच। इस सामाजिक विशे पर अपने विचार व्यक्त करते हुए कहा कि हम केवल अपने लिए सोचते हैं आज के युग में हमारी सोच में और मेरा परिवार तक ही सीमित रह गई है। देश के लिए सोचें इस बदलते युग में सोच को बदलना होगा। इस अफसर पर सुहिना सिंधी पूना के अध्यक्ष पितामबर पीतर धलवानी ने कहा कि समाज से भी वाधन्दास तलरेजा के मोटिवेशनल स्पीच का लाब देश विदेश के लोग उठा रहे हैं। पूर्वनाकपुर के देशपांडे लेयाउट में बगीचा पूर्वनाकपुर विधाय क्रिशना खूपडे के सानिध्य में उप महापौर मनीशा धावडे ने आम जंता के लिए खोल दिया। एवा मनपा के उध्यान निरिक्ष को आदेश दिया कि वह बगीचा पूरी जगरवाल विनोत कोचर विशेश रूप से उपस्ति थे। सानिय नागरिकों ने सभी का आभार माना। किये गए पुन्य कर्म या आर्थिक कर्म स्ताई रहते हैं ऐसे शुप पलों को शुद्ध सोने से सजाएं और परिवार को खुश रखें। में रोकडे ज्वेलर्ज सोने चांदी और हीरे के नए डिजाइनों के साथ ज्वेलरी पेश कर रहा है। इस गुरु प्रिशा मृत को रोकडे ज्वेलर्ज में आएं और अपनी स्वन्न व्रिधी करें। चार पीडियों से आभुशन बनाने की गौरवशाली परंपरा को कायम रखने वाले रोकडे ज्वेलर्ज ने अपने गेहनों की विविदता, अनूठी कलाकृती और अतूलनिय शुदता के कारण नागपर के लोगों के मन में एक विशेश स्थान बनाया है। Central India Coal Dealers Association की नए कारेकारणी का गठन एवं 33 वी आम सभा कायोजन MS Restaurant Lounge सदर में किया गया। अधिकारी श्यामवाग द्वारा सभी का निर्वरोच ने जाने की घोशना की संस्ता के अध्यक्षत नारायन सराथी द्वाराम सभा को संभोधित करते हुए कहा कि कोल इंडिया द्वारा विगत 3-4 वर्षों में नोटिफाइड रेट नहीं बढ़ाए। उसके बावजूद कोल इंडिया द्वारा किये गए इ आउक्षन रेट में नोटिफाइड से 3 गुना तक व्रती हुई जिसे खुले बाजार में कोईले के दाम असामाने रूप से बढ़ते गए। पिछले कुछ समय से पावर प्लांच में कोईले को लेकर उद्योग चलाते थे। उन पर उद्योग चलाने का संकट आ गया। आयातित कोईले के दामों में काफी उच्छाल आना भी संकट के कई कारणों में से एक है। उसका सतकार मुख्यातिती शेकर सावर बंधेन किया। इस परदा में स्परण पदक वीजेता खिलाडियों में सिद्धेश कहार हुसेना राजा दक्ष सावंत निरावी वराठे सोनल शेट्टी नोडला वाक पृत्वी राजवाक सिद्धार्थ पाठक वशिवन्या धारि वाल का समाविश है। स्वच्छ भारत अभियान पस्चिम मंडल नाकपूर द्वारा पस्चिम नाकपूर में विभिन्न स्थानों पर नागरी को द्वारा सडकों पर छोड़ी गई। उन्होंने बताया कि महानगर पाली का द्वारा कृत्रिम टैंक में विशर्जन की विवस्था निशुल को उपलब्द कराई जाती है। उन्होंने सभी नागरेकों को आवान किया मुर्तियों का विधिवत विशर्जन महानगर पाली का द्वारा स्थापित इन टैंक में ही करे तथा परियावरिन की रक्षा करने में सहयोग करे। इस कार्य को पूरा करने में भाजपा पस्चिम मंडल के संपर्क प्रमुक अनिरुद्ध पालकर शहर कार्यकारिने के अनुपमा सायरे स्मृती रागह। अध्यक्ष सुधिर कपूर महामंत्री अर्विंद भनसाली संपर्क प्रमुक भागेश्री चन्ने योगिता जारारि किया सुधिर आनन सुचित्रा नशीने दिने शिरागह। आधि सदस्यों का विशेश शहयोग्रा। सच्चो सत्रामदा सेवा मिशन और सना फाउंडेशन जरिपटका की ओर से हुडकेश्वर पवन नगर शिव मंदिर में नीशुल का स्वास्थ एवं वैक्सिन शिविर का आयोजन किया गया। स्वास्थ शिविर में अपने मार्गदर्शन में डॉक्टर राम थारवानी ने कहा कि बदलते मोसम में बीमारी के प्रति सजग रहना चीए। बीमारियों से निजात पाने के लिए रहन सहन साप सपाई का विशेश ख्याल रखना चीए। लापरवाई की वज़ा से काफी बीमारिया तेजे से पाव पसार रही है। सेवा कर्म दान धर्म पर अमल करते हुए मिशन की ओर से परिसर में पिछले अनेक वर्षों से शिविर का निशुल का आयोजन किया जा रहा है। शिविर में वरिष्ट समाज से वी दादा घंशामदास कुकरेजा, प्रेम नारव दादा श्रीचन दास्वानी, प्रदिप बालानी का विशेश सहयोग रहा। छिकित्सकों ने जाच उपरांत योग्य परामर्ष मरिजों को दिया। शिविर का 355 लोगों ने लाब लिया। दर्शन, सनाया, अमित थारवानी, भारत एजनसी, पुजा का योगदान रहा। नाकपूर महानगर पालीका ने शहर के 6 विदान सभाक्षेत्रों में 6 अंग्रेजी मिडियम स्कूल शुरू किये है। इन स्कूलों के अंतरगत हंसापूरी खदान के निकट स्वर्गिय गुपाल राव मोडगरे मनपा इंगलिश प्राथमिक शाला में केजी वन और केजी की मिश्री कोट कर स्कूल निरिक्षक सीमा खोबरागडे मुख्या दैपी का सरुच पांडे विने बगले आकंग्षा फाउंडेशन के सोमसुर्व चैटर जी आधी उपस्तित थे। महाप और मनपा के इंगलिश मिडियम स्कूलों के छात्रों को पाठ्थे पुस्तके और शैक्षनिक सामगरी वितरित कर रहे है आकंग्षा फाउंडेशन इन छह इंगलिश मिडियम स्कूलों का संचालन कर रहा है हनसापुरी खदांस्तित स्वरगिया गोपाल राव मोडगरे मनपा इंगलिश प्राथमिक शाला में केजी वन और केजी टू के चौपन छात्रों प्रविश लिया है विशिज बात तो यह है कि विद्वार को 6 विद्यार्थियों ने प्रविश लिया इस बारे में महापौर दया शंकरतिवारी ने आकांग्षा फाउंडेशन की टीम का अभिनांदन किया उन्होंने कहा कि मनपा की ओर से गरिब बस्तियों के बच्चों क लिए इंग्लिश मीडियम स्कूल शुरू किये गये है शहर ओस्वाल समाज की प्रतिनीदी चंस्ता श्री ओस्वाल पंचयती कर्द वीवार्षिक चुनाव में अध्धक्ष सुभाश कोटेचा एवं महमंत्री मनिश छल्लानी निर्वीरोच चुन लिये गये साथ ही उनकी पूरी पैनल भी निर्वीरोच चुन कराई जिसमें उपाध्धक्ष महावीर कोटेचा विजय बांठिया कोशाध्यक्ष संतोष गिलडा मंत्री राकेश कुठारी प्रकाश डागा कारेकारीनी सदच्य में सुहन जामड ललित कुठारी सावन भटेवरा फरशित भनसाली ललित बरडिया, आनन भरुट, सुरेश सीपानी, शीतल श्रिमाल, मितेश कटारिया, प्रफुल खिवासरा, प्रदी प्रांका, महेंद्र आंचलिया सभी निर्वीरोध निर्वाचित गोशित किये गए चुनाव अधिकारी डॉक्टर सुनील पारक एवं सुधिर सुराना ने चुनाव संपन्न कराए पुर्व महमंत्री सुधिर बैद मुठत्था ने सभा का संचालन किया एवं सभी का आभार माना अर्विंद इंडो पब्लिक स्कुल में 26 अक्तुबर से एक नवंबर तक सतर्क तक जन्जागरुती सप्ता मनाया जा रहा है सर्ववैपी ब्रस्टाचार को दूर करने तु अभियान चलाया जा रहा है कक्षा नवीव दस्वी के विद्धरती उफिये ब्रस्टाचार नाटिका प्रस्टुत करने जा रहे है हिंदी वीभागत द्यक्षा निविदेता कोचे के मार्क दर्शन में उफिये ब्रस्टाचार नाटिका के अंतरगत जम्न से मरंटक कैसे हरक्षेत्र में व्याप्त ब्रस्टाचार आम इंसान का जीना दुभर कर देता है इस पर करारा कटाक्ष किया गया है सतर्क्ता जनजागरुती सपता के सपलतार्त वन्दनायादव वन्दना बरपात्रे शुभं करोकार मनझोशा सत्कार तथा अन्य सभी शिक्षकों ने अथक प्रयास किया स्कूल के प्राचारय राजेंद्र मिश्र ने जनजागरूती सप्ता के अउसर पर विध्यार्तियों को शपत भी दिलाई और कहा कि हम हमें स्वयम से शुरुवात करनी होगी कही न कही हम सभी बिगडी हुई वेवस्ता एवं कुशासन के लिए जिम्मेदार है नैतिक पतन पर पूरी इमानदारी से चिंतन एवं मनन करना जरूरी है स्कूल के कार्यकारी अद्ध्यक्ष एवं निर्देशक पूर्वविधायक डॉक्टर आशिश देश्मुक ने स्कूल के उपकरहम की सराना की तता सभी का अभिनंदन किया खामला सिंधी कॉलोने में बड़े हरशुलास से करवचोत मनाय गया महिलाओंने सुबँ से ही निर्जला वरट रखकर पूजन किया शाम को श्रंगार कर महराज विजय प्रकाश शर्मा के निवास्थान पर करवचोत की कंथा पूजा शर्मा की मुखारविंदे से श्रवन की रात्री में चंद्रमा को करवे से जल समर्पित किया अपने सुहाग की लंबी आयू और यश्मान कीर्थी वह शांती के लिए चंद्रदेव से प्रार्थना की क्योंकि शास्त्रों में चंद्रमा को सुक शांती का प्रतिक मना गया है आजादी का अमरुत महुत्सव के अंतरगत दक्षिन मद्धक शेतर संस्कुरिति केंद्र नागपूर संस्कुरिती मंतराले भारत सरकार एवं भाषा और संस्कुरिती विभाग तेलंगाना द्वारा सरदार वल्लबभाई पटेल की जैनती की अवसर पर लोकनुत्य भारत भ करमपारिक लोकनुत्यों की रंगारंग प्रस्थूतिया देंगे इस कारेक्रम को सभी फेस्बूक एवं ट्वीटर पर भी देख सकते हैं 30 सक्तुबर को पी स्वामी द्वारा, जड़ा कुप्पू कोलाटम, के उपलाईया द्वारा, चिरुतला रामयमम्, कुंतला रमेज द्वारा, उगु धोल, तबस्वुम् रह्मान द्वारा, रॉब डांस, मनीश याध्याउ द्वारा, बरेदिन रुत्य, एज गुना लक्ष्मी द्वारा कोलाटम रुत्यों की प्रस्थुती दी जाएगी। तो नापपुर हलचल में आज इतना है। आप से कल फिर बुलाकात होगी। तब तक देखते रहिए विकेवी न्यूस नमस्कार।